Hello friends, good evening. आज हमारी ये जीके की क्लास रहेगी फर्स्ट, जो कि हेल्पफुल रहेगी आपके आने वाले एचपी टेट के लिए। जितने भी एचपी में अलग अलग स्ट्रीम के टेट होते हैं, जैसे कि HP TET ARTS हो गया, JBT, medical, non medical, Shastri, उन सभी टेट के पुराने पेपरों में आए जीके पार्ट यहाँ पे डिस्कस किया जाएगा। यहाँ पे सिर्फ आपको ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन बताया जाएगा और सीधा आंसर ही बताया जाएगा, ऐसा नहीं है। जहाँ से भी मेरे को लगेगा कि इस वाले टॉपिक से एक्स्ट्रा बनेगा, वहाँ पे आपको पूरा एक्स्ट्रा यहाँ पे बता दिया जाएगा, ताकि आगे वहाँ से अगर क्वेश्चन बने तो आप उन्हें छोड़ के ना आओ। रामकृष्ण मिशन किसके द्वारा स्थापित किया? सही आंसर रहेगा इसके लिए सी, स्वामी विवेकानंद। इन्होंने अपने गुरु रामकृष्ण के नाम पे इसका नामकरण किया था। इनका बचपन का नाम जो है वो नरेंद्र दत्त था। 1893 में इन्होंने ऐतिहासिक शिकागो धर्म सम्मेलन में भाग लिया। इन्हें हिंदू नेपोलियन या तूफानी हिंदू कहते हैं। सुभाष चंद्र बोस ने इन्हें भारत का आध्यात्मिक गुरु कहा था। लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम उम्र होती है। करेक्ट आंसर रहेगा सी 25। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश से राज्यसभा में कितने सदस्य चुने जाते हैं? ये भी मैक्सिमम टाइम टेट में क्वेश्चन बनते हैं। करेक्ट आंसर रहेगा बी थ्री। अगर लोकसभा से पूछा जाए तो वो है फोर, और अगर पूछा जाए कि विधानसभा के कितने मेंबर हैं एचपी में तो वो है सिक्सटी एट। तो ये आपने याद रखना है, राज्यसभा के तीन, लोकसभा के चार और विधानसभा के लिए sixty eight. Next question thirty six, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन से अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की घोषणा की गई? सही आंसर रहेगा बी लाहौर में। ये वाला कांग्रेस का अधिवेशन जो है वो 1929 में हुआ था। इसके अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। तो ये आपने याद रखना है क्योंकि यहाँ से ये वाले क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दो अधिवेशन थे जिनकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी। एक हो गया लाहौर का अधिवेशन और एक और है जो कि फैजपुर का अधिवेशन था, वो हुआ था 1937 में। ये फैजपुर में हुआ था। इसके अध्यक्ष भी जो हैं वो जवाहरलाल नेहरू ही थे और ये गांव में होने वाला पहला कांग्रेस का अधिवेशन था। क्योंकि आपको थोड़ी बहुत नॉलेज तो होगी कांग्रेस के अधिवेशनों के बारे में, तो यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं कि कहाँ हुआ था, या ऐसा पूछ लेंगे, या फिर उसका अध्यक्ष पूछ लेंगे, या उसके बारे में क्या खास बात है तो वो पूछ लेंगे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो है वो 1885 में हुई थी। इसी टाइम ही 1885 में ही इसका पहला जो है वो अधिवेशन हुआ था, वो हुआ था बम्बई में। और पहले अधिवेशन के जो अध्यक्ष थे वो थे बनर्जी।
थर्टी सेवन, पुराणों की संख्या कितनी है? वो है एटीन। थर्टी एट, डैश डैश अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का राष्ट्रपति आपातकाल घोषित कर सकता है। ये वाला क्वेश्चन आपके लिए रहेगा, आपने बताना है कि 352, 356 और 360 जो है वो किससे रिलेटेड है। ठीक है, इनके बारे में पूरा आपने बताना है और इस वाले क्वेश्चन का आंसर भी आपने देना है। ये आपके लिए काम रहेगा। कल जब मैं वीडियो बनाऊंगी तो सबसे पहले आपको इन्हीं के बारे में ही मैं बताऊंगी, पर बताऊंगी मैं तभी जब आप कमेंट वीडियो जब देखोगे तो उसके बाद कमेंट करके इसका आंसर दोगे, क्योंकि ये वाला क्वेश्चन जो है वो कई बार पेपरों में पूछा जाता है, तो मैक्सिमम को जो है इसका आंसर आता ही होगा। जिनको नहीं आता है वो भी इसका आंसर जो है वो सर्च कर लेंगे और उसके बाद फिर कमेंट में डाल देंगे, ताकि अगर आने वाले पेपर में ये क्वेश्चन आए तो आपका ये पक्का हो जाए। टेलीस्कोप का आविष्कार किसने किया? करेक्ट आंसर रहेगा बी गैलीलियो ने। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, आसिकनी किस नदी का पुराना नाम है? करेक्ट आंसर रहेगा सी चिनाब का। एचपी टेट में नदियों वाला टॉपिक जो है वो पूछ लिया जाता है, तो आपने आने वाले टेट के लिए ये वाला टॉपिक भी अपना तैयार कर लेना है। सिर्फ हिमाचल प्रदेश में पांच ही प्रमुख नदियां बहती हैं, वो रहेंगी ब्यास, चिनाब, रावी, सतलुज, यमुना। अब यहाँ पे आया है चिनाब के बारे में, तो यहाँ से मैं आपको बताती हूँ। चिनाब का जो ये वैदिक नाम है ये है आसिकनी। संस्कृत नाम है इसका चंद्रभागा। उद्गम स्थान रहेगा बारालाचाला दर्रे के विपरीत दिशाओं से निकलने वाली दो नदी धाराओं चंद्रा और भागा के तांडी नामक स्थान पे मिलने से यह बनती है। ये जो तांडी नामक स्थान है ये रहेगा डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में। इसकी सहायक नदियां रहेंगी मियार नाला और सैचर नाला। विशेषता रहेगी यह हिमाचल प्रदेश में 122 किलोमीटर की दूरी तय करती है। पांगी घाटी के बुजिन नामक स्थान से यह चंबा जिले में प्रवेश करती है। जल घनत्व की दृष्टि से यह हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नदी है। तो ये आपने में याद रखना है। क्वेश्चन ये बनता है कि हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तो वो रहेगी चिनाब। अगर लंबी पूछा जाए तो वो रहेगी सतलुज। फोर्टी, अमीर खुसरो किस शासक का राजकवि था?
सही आंसर रहेगा अलाउद्दीन खिलजी। मैं आपको यहाँ से थोड़ा सा बताती हूँ। दिल्ली सल्तनत के बारे में आपने सभी ने सुना होगा। दिल्ली सल्तनत में अलग अलग शासकों का जो है वो शासन रहा है। इसमें से एक वंश था खिलजी वंश। खिलजी वंश का जो संस्थापक था वो था जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। जब उसकी हत्या हो गई उसके बाद जो है नेक्स्ट शासक जो बना वो है ये अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी का बचपन का नाम था अली गुरसप। ये भी आपने याद रखना है क्योंकि ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन ही यहाँ से पूछे जाते हैं। अलाउद्दीन खिलजी को ही द्वितीय सिकंदर या सिकंदर सानी कहा जाता है। इसने मूल्य नियंत्रण के लिए बाजार प्रणाली को लाया था। मूल्य नियंत्रण के लिए ये बाजार प्रणाली लेके आया था। इसी ने ही सबसे पहले घोड़ा दागने की परंपरा लागू की थी। अलाउद्दीन के चार प्रमुख सेनापति थे जिनका नाम था जफर खां, नुसरत खां, उलूग खां, मलिक काफूर। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी का ऐसा कौन सा सेनापति था जिसकी हत्या जो है वो मंगोलों से लड़ते लड़ते हुई थी, तो वो रहेगा जफर खां। इसलिए मैंने आपको इसके सेनापतियों के बारे में भी बताया क्योंकि यहाँ से जो है वो क्वेश्चन बनता है। टैट की ही बात नहीं है, और भी अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देते होंगे, बहुत से अदर एग्ज़ाम्स हैं, तो वहाँ पे भी आपने जिन्होंने दिया होगा उनको ऐसे क्वेश्चन वहाँ पे देखने के लिए मिले होंगे। अलाउद्दीन खिलजी ने ही नगद वेतन देना शुरू किया था। 42 किस जगह को हिमाचल प्रदेश का मिनी स्विट्जरलैंड कहा जाता है? करेक्ट आंसर रहेगा बी खजियार को। खजियार को ही गुलमर्ग ऑफ हिमाचल कहा जाता है। अजंता ऑफ द हिमालयाज जो है वो ताबो मठ को कहा जाता है। एलोरा ऑफ द हिमालयाज मशहूर एकासम मंदिर को कहा जाता है। मैनक पर्वत को शिवालिक पर्वत के नाम से भी जाना जाता है और मौलक पर्वत को धौलाधार पर्वत के नाम से जाना जाता है। तो इतना आपने यहाँ से एक्स्ट्रा भी याद रख लेना है क्योंकि टैट में जो है यहाँ से क्वेश्चन बन ही जाता है। फुलेज त्योहार किस जिले में मनाया जाता है? करेक्ट आंसर रहेगा डी किन्नौर में। यह मेला सितंबर महीने में लगता है जो कि फूलों के उत्सव के नाम से प्रसिद्ध है। किन्नौर में और लोसर उत्सव मनाया जाता है। लोसर उत्सव किन्नौर के साथ साथ लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में भी मनाया जाता है। ये जो लोसर उत्सव है यह तिब्बती नववर्ष के आगमन पर मनाया जाने वाला यह मेला फरवरी महीने के अंतिम सप्ताह में लगता है। 44 हिंदुस्तान तिब्बत मार्ग किसने बनवाया? Correct answer A Lord Dalhousie ने।
45 नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? करेक्ट आंसर रहेगा बी, प्रधानमंत्री। भारत के प्रधानमंत्री ही नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। इसमें में है नरेंद्र मोदी जी। नीति आयोग के उपाध्यक्ष जो है वर्तमान में वो रहेंगे सुमन बेरी। ये आपने जरूर याद रखना है क्योंकि टेट में नीति आयोग से क्वेश्चन किसी न किसी को स्ट्रीम को बनता ही बनता है। एक इसके सीईओ भी होते हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ, वो है वर्तमान में BVR Subrahmanyam. BVR Subrahmanyam अध्यक्ष हैं वर्तमान में नीति आयोग के नरेंद्र मोदी, उपाध्यक्ष हैं सुमन बेरी और सीईओ हैं बीवीआर सुब्रमण्यम। नीति आयोग से पहले भारत में योजना आयोग होता था। योजना आयोग के स्थान पे ही नीति आयोग को लाया गया है। नीति आयोग की स्थापना जो है वो फर्स्ट जनवरी 2015 में हुई है। नीति आयोग की फुल फॉर्म है national institution for transforming India. इससे पहले था योजना आयोग, जिसकी स्थापना हुई थी 1950 में। जहां से भी यहाँ से क्वेश्चन बन सकता था वो मैंने आपको सारा मेन में बता दिया। 46 भारत का कौन सा शहर भारत का पिट्सबर्ग के नाम से जाना जाता है? करेक्ट आंसर रहेगा ए, जमशेदपुर। 47 भारत का प्रथम बैंक कौन सा था जिसकी भारत में 1770 में स्थापना की गई? करेक्ट आंसर रहेगा सी, बैंक ऑफ हिंदुस्तान। भारत का पहला बैंक बैंक ऑफ हिंदुस्तान था, जिसकी स्थापना यूरोपीय पत्ती पर अलेक्जेंडर एंड कंपनी द्वारा 1770 ईस्वी में कोलकाता में की गई थी। सबसे पहले इसकी स्थापना कहाँ हुई थी? कोलकाता में। 48 किस वेद से सर्वप्रथम भारत नाम लिया गया? करेक्ट आंसर रहेगा बी, ऋग्वेद से। 49 किसने कहा था जय जवान जय किसान जय विज्ञान? तो मैं आपको शुरू से ही ये बताती हूँ। सबसे पहले जय जवान जय किसान कहा था लाल बहादुर शास्त्री जी ने। उसके बाद इसमें जय विज्ञान जोड़ा था अटल बिहारी वाजपेयी में। तो जय जवान जय किसान जय विज्ञान जो कहा था वो कहा था अटल बिहारी वाजपेयी ने। अगर मैं वर्तमान की बात करूं तो इसमें अब जय अनुसंधान भी जोड़ा गया है। तो जय जवान जय किसान जय विज्ञान जय अनुसंधान कहा था अब वर्तमान में मोदी जी ने। तो ये आपने याद रखना है क्योंकि ये तीनों तरह से क्वेश्चन बन सकता है। जय जवान जय किसान कहा था सबसे पहले लाल बहादुर शास्त्री ने, उसके बाद जय जवान जय किसान जय विज्ञान कहा अटल बिहारी वाजपेयी ने। और वर्तमान की अगर मैं बात करूं तो जय अनुसंधान भी इसमें जोड़ा गया है, जो जोड़ा गया है मोदी के द्वारा।
एक वयस्क मानव शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? करेक्ट आंसर रहेगा 206। 41, महाभाष्य किसने लिखा? करेक्ट आंसर रहेगा ए पतंजलि ने। ये 51 क्वेश्चन था। तो इस वाली वीडियो में आज हम इतना ही डिस्कस करेंगे और यहाँ पे हम कम से कम इस वाली सीरीज में 1000 के क्वेश्चन के करीब क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे, क्योंकि मेरे पास जो है वो अलग अलग स्ट्रीम के एक एक स्ट्रीम के कोई सात आठ आठ पेपर हैं, तो ये आप लगा लो कि 1000 के करीब क्वेश्चन तो बन ही जाएंगे। जैसे ही ये पेपर डाल के ख़त्म होंगे तो उसके बाद फिर जो है वो डेली टॉपिक वाइज तैयारी भी करवाई जाएगी। अगर किसी को पहले ही ये तैयारी चाहिए होगी अच्छे से टॉपिक वाइज जीके की तो कमेंट्स कर दें। अगर आपके कमेंट्स मुझे लगेगा कि ज़्यादा बच्चों ने कमेंट्स किए हैं तो ये वाली सीरीज़ भी चलती रहेगी और साथ में जीके वाली सीरीज़ भी अलग से स्टार्ट कर दी जाएगी। और अगर आपको टेट के लिए ऑनलाइन कोर्स चाहिए होगा तो भी बता दें, क्योंकि वहाँ पे आपको जो है वो सारा सिलेबस फिर अच्छे से करवा दिया जाएगा। वहाँ पे हर एक टॉपिक आपको करवाया जाएगा। तो जिस जिसको कोर्स लेना है वो भी आपको बता दें आप हमें कमेंट करके, क्योंकि जितने बच्चे जिस कोर्स के हमारे पास होंगे हम सबसे पहले उसी के लिए ही फिर ऑनलाइन बैच लेके आएंगे और जितने ज़्यादा बच्चे होंगे उसी हिसाब से ही फिर हमारी फ़ीस रहेगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।